जय माता दी। maa katyayani सदा आप सभी की रक्षा करें। नवरात्रि के छठे दिन माँ के अलौकिक स्वरूप maa katyayani की पूजा की जाती है। maa katyayani स्वरूप में शेर पर सवार, सिर पर मुकुट से सुशोभित हैं। माता की चार भुजाएं हैं। मान्यता है कि माँ के इस स्वरूप की पूजा करने से विवाह में आ रही परेशानियां दूर हो जाती हैं। आज आपको बताते हैं maa katyayani की पूजा विधि और इस दिन रहने वाले शुभ मुहूर्तों के बारे में। साथ ही आप सुनेंगे maa katyayani की आरती भी। शारदीय नवरात्रि का छठा दिन 8 अक्टूबर मंगलवार को है। इस दिन सूर्योदय होगा सुबह छह बजकर चौबीस मिनट, सूर्यास्त शाम छह बजकर तीन मिनट पर। ब्रह्म मुहूर्त सुबह चार बजकर अड़तालीस मिनट से पाँच बजकर छत्तीस मिनट। आयुष्मान योग बन रहा है, सुबह छह बजकर पचास मिनट तक रहेगा और उसके बाद में सारा दिन सौभाग्य योग रहेगा। अभिजीत मुहूर्त सुबह ग्यारह बजकर इक्यावन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतीस मिनट। अमृत काल शाम छह बजकर बयालीस मिनट से रात आठ बजकर पच्चीस मिनट और राहु काल दोपहर तीन बजे से साढ़े चार बजे तक रहेगा। maa katyayani की पूजा गोधूली बेला में करने से विशेष लाभ मिलता है, इसलिए अब जानते हैं गोधूली बेला और माता की पूजा के शुभ मुहूर्तों के बारे में। इस दिन सुबह की पूजा का शुभ मुहूर्त रहेगा सुबह पाँच बजकर चार मिनट से छह बजकर अठारह मिनट तक। शाम का मुहूर्त रहेगा शाम पाँच बजकर उनसठ मिनट से सात बजकर तेरह मिनट तक और गोधूली बेला का मुहूर्त शाम पाँच बजकर उनसठ मिनट से छह बजकर तेईस मिनट तक रहेगा। यदि आप कोई विशेष उपाय करना चाहते हैं तो गोधूली बेला में maa katyayani की सच्चे मन से पूजा करने के बाद उपाय कर सकते हैं, आपको निश्चित ही सफलता मिलेगी। मान्यताओं के अनुसार महर्षि कात्यायन की तपस्या के बाद माता कात्यायनी ने उनकी पुत्री के रूप में जन्म लिया था, इसी कारण इन्हें कात्यायनी कहा जाता है। maa katyayani का प्रिय रंग लाल है और इस दिन माँ को लाल रंग के गुड़हल या गुलाब के पुष्प अर्पित करना शुभ माना जाता है। पूजा करने के लिए सुबह उठकर स्नान करें, मंदिर साफ करें, घर में गंगाजल छिड़कें, माता दुर्गा की प्रतिमा का गंगाजल से अभिषेक करें और फिर माँ को अक्षत, लाल चंदन, चुनरी, सिंदूर, पीले या फिर लाल पुष्प अर्पित करें। यदि लाल पुष्प ना मिले तो आप पीले पुष्प भी माँ को अर्पित कर सकते हैं। धूप दीप जलाएं, माता के मंत्रों का जाप करें, श्री दुर्गा सप्तशती और श्री दुर्गा चालीसा का पाठ करें, हाथ में पुष्प या अक्षत लेकर व्रत की कथा श्रवण करें और सबसे अंत में कपूर जलाकर माता की आरती उतारें और फिर सबसे अंत में भोग लगाकर सच्चे मन से क्षमा याचना करनी चाहिए। आज के दिन maa katyayani को शहद का भोग लगाया जाता है क्योंकि शहद माँ को अत्यंत प्रिय है। आप शहद का दान किसी निर्धन या जो भी गरीब ज़रूरतमंद महिला हो उन्हें दान में दे सकती हैं। ऐसा करने से maa katyayani की कृपा प्राप्त होती है। और maa katyayani की विशेष कृपा पाने के लिए या किसी मनोकामना पूर्ति के लिए सुबह के अलावा maa katyayani की पूजा शाम को गोधूली बेला में करनी चाहिए। गोधूली बेला maa katyayani की पूजा का सबसे शुभ मुहूर्त माना जाता है। पौराणिक कथाओं के अनुसार maa katyayani की पूजा भगवान श्री राम और भगवान श्री कृष्ण ने भी की थी। इनके अलावा गोपियों ने भी भगवान श्री कृष्ण को पति रूप में प्राप्त करने के लिए माँ दुर्गा के इस स्वरूप की पूजा की थी। माँ दुर्गा ने सृष्टि में धर्म को बनाए रखने के लिए ये अवतार धारण किया था। अगर किसी के विवाह में बाधा रही हो या वैवाहिक जीवन से जुड़ी समस्याएं हो तो माँ की पूजा गोधूली बेला में करने के बाद आप माँ को शहदयुक्त पान अर्पित करें। भोग में आप शहद के अलावा फल या मिठाई भी अर्पित कर सकते हैं, लेकिन साथ में शहद वाला पान आप माता रानी को अवश्य अर्पित करें और आपकी जो भी समस्या है, जो दुख आपके जीवन में है, उसे दूर करने के लिए माँ से सच्चे मन से प्रार्थना करें। maa katyayani की सुबह और शाम विधि विधान से पूजा करने के बाद आरती जरूर करनी चाहिए। शाम को भी इसी तरह से आपको माँ की पूजा करनी है। आज के दिन सुहागिन महिलाओं को श्रृंगार की कोई भी सामग्री देने से भी वैवाहिक जीवन सुखद होता है। maa katyayani की पूजा का मंत्र ओम देवी कात्यायन्यै नमः। प्रार्थना। चंद्र हासोज्ज्वल करा शार्दुल वर वाहना कात्यायनी शुभम दद्याद देवी दानव घातनी। माँ का स्तुति मंत्र। या देवी सर्वभूतेषु maa katyayani रूपेण संस्थिता नमस्तस्यै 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 नमो नमः।
आइए अब हम सब मिलकर maa katyayani की आरती गाते हैं।
ओम जय कात्यायनी माँ, मैया जय कात्यायनी माँ, पूजन तेरा करते दया मानित करना। ओम जय कात्यायनी माँ। उमा पार्वती गौरी दुर्गा तुम्ही हो माँ, चार भुजाधारी माँ गावे तेरी महिमा। ओम जय कात्यायनी माँ। महिषासुर को मारा, देवों को अभय दिया, आया जो तुम्हारी शरण माँ कष्टों से दूर किया। ओम जय कात्यायनी माँ। शेर सवारी तुम्हारी पुष्प खड्ग सोहे, अभय दान माँ देती छवि अति मन मोहे। ओम जय कात्यायनी माँ। ब्रह्म स्वरूपा माता दोषों से मुक्त करो, दुर्गुण हर लो माता, भक्तों पर दया करो। ओम जय कात्यायनी माँ। छठवें नवरात्र में पूजे जन माता, गोधूली बेला है पावन, ध्यावे जो सुख पाता। ओम जय कात्यायनी माँ। हम अज्ञानी मैया ज्ञान प्रदान करो, कब से तुम्हें पुकारे माता दर्शन दो। ओम जय कात्यायनी माँ। सर्वदेव तुम्हें ध्यावे नमन करे सृष्टि, हम भी करें गुणगान कर दो माँ सुख वृष्टि। ओम जय कात्यायनी माँ। कात्यायनी मैया की आरती नित गाओ, भरेगी माँ भंडारे चरणों में नित आओ। ओम जय कात्यायनी माँ। ओम जय कात्यायनी माँ, मैया जय कात्यायनी माँ। पूजन माँ तेरा करते दया मानित करना। ओम जय कात्यायनी माँ। ओम जय कात्यायनी माँ।